जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, बाबा साइंस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग साइंस के 25 प्रश्नों का डिस्कशन करने वाले हैं, तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा और अपनी तैयारी को मजबूत करते रहिए। तो चलिए चलते हैं आज के पहले प्रश्न पे। पहला प्रश्न पे चलने से पहले आप सभी को बता दूं कि वीडियो छोड़कर जाइएगा नहीं, क्योंकि ये ग्रुप डी का जो एग्ज़ाम होने वाला है उसमें काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होगा और कहीं ना कहीं हमारे इस चैनल से, हमारे इस वीडियो से एक दो नंबर देखने को मिल जाएगा। तो चलिए देखते हैं आज के पहले प्रश्न को। पहला प्रश्न क्या है? पहला प्रश्न है हमारा कि सामान्यत सामान्यतः समूह में ऊपर से नीचे आने पर परमाणु का आकार। अब देखिए, कहा कि सामान्यतः समूह में ऊपर से नीचे आने पर परमाणु का आकार क्या होगा, बढ़ेगा या घटेगा, ये हमसे पूछा है। अब सबसे पहले तो हम ये जान लेते हैं कि परमाणु का आकार पूछा है या समूह पूछा है। तो आवर्त सारणी में समूह किसे कहते हैं? देखिए, आवर्त सारणी में समूह किसे कहते हैं? जो खड़ी खड़ी लाइन आपको दिखता है इस प्रकार से, उसे समूह कहा जाता है। हाँ, इस प्रकार से जो दिखता है क्षैतिज लाइन, इसे आवर्त कहते हैं। तो हमसे पूछा है कि सामान्यतः समूह में ऊपर से नीचे आने पर परमाणु का आकार क्या होगा। अब परमाणु का आकार क्या होगा, इसका आंसर होता है बढ़ेगा, बढ़ता है। परमाणु का आकार बढ़ता है। परमाणु का आकार बढ़ता क्यों है? क्योंकि जैसे जैसे हम ऊपर से नीचे की ओर आते हैं, सेलों की संख्या यानी कक्षाओं की संख्या बढ़ती जाती है, परमाणु का आकार भी बढ़ता जाता है। जैसे देखिए, ये है समूह, ये है समूह, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह और अट्ठारह। अट्ठारह गो यहाँ इस समूह दिख रहा है, अट्ठारह गो समूह है और सात गो आवर्त है। आवर्त दिख रहा है, अट्ठारह गो यहाँ समूह दिख रहा है। ऊपर में देखिए अट्ठारह गो समूह दिख रहा है और सात गो आवर्त दिख रहा है। आगे देखिए, जैसे जैसे चलेगा, जैसे जैसे आगे हो बढ़ता जाएगा, जैसे जैसे सवाल आएगा हम बताते चलेंगे। तो वीडियो में आप लोग अंत तक बने रहिए। देखिए अगला सवाल को देखिए, अगला सवाल, मेंडलीफ के मूल आवर्त में, मेंडलीफ के मूल आवर्त सारणी में कुल आवर्त एवं समूह कितने थे? मेंडलीफ साहब का पूछा है कि मेंडलीफ के मूल आवर्त सारणी में कुल आवर्त एवं समूह कितने थे। इसका राइट आंसर हो जाएगा छः एवं आठ।
छः और आठ। मेंडलीव साहब का जो आवर्त सारणी था, उनके आवर्त सारणी में समूह आठ थे और आवर्त छः था, यानी आवर्त इसे कहते हैं, यानी ये छः गो आवर्त था और आठ गो समूह था। इस प्रकार से समूह होता है, अभी बताए पीछे। तो ध्यान में रखिएगा, अगर मेंडलीव साहब का पूछेगा कि मेंडलीव के मूल आवर्त सारणी में कुल आवर्त एवं समूह कितने थे, तो आवर्तों की संख्या छः थी और समूहों की संख्या आठ था। इसको ध्यान में रखिएगा, ये पूछता है। चलिए आगे चलते हैं। अगला सवाल है कि आवर्त सारणी का पहला तत्व कौन सा है। इसे ध्यान से मारना भाई, अगर इसमें थोड़ी सी गलती करोगे तो एक नंबर खो दोगे। कहा कि आवर्त सारणी का पहला तत्व कौन है, हमसे पहला तत्व पूछा है, पहला धातु नहीं पूछा। अगर पहला धातु पूछता तो हम उसका आंसर मारते लिथियम, अगर पहला धातु पूछता तो उसका आंसर हम लिथियम मारते, लेकिन हमसे पूछा है कि आवर्त सारणी का पहला तत्व कौन सा है, तो पहला तत्व पूछा है तो इसका हम आंसर मारेंगे ऑप्शन नंबर बी यानी हाइड्रोजन को। अगर देखा जाए, अगर हाइड्रोजन ऑप्शन में नहीं होता तो हम लिथियम को भी मार सकते थे। अगर हाइड्रोजन ऑप्शन में ना दे तो लिथियम को आंसर हम मार दे, लिथियम को हम आंसर मार सकते थे। अब हमसे देख आगे देखिए, हमने क्या कहा कि आवर्त सारणी का पहला तत्व कौन सा है, तो इसका हम आंसर कौन मारेंगे, हाइड्रोजन को। आगे देखिए, कहा एक ही आवर्त में स्थित तत्व के परमाणु में क्या समान रहता है। कहा एक ही आवर्त में स्थित तत्वों के परमाणु में क्या समान रहता है। पहला ऑप्शन दिया है परमाणु संख्या। अब आवर्त किसे कहते हैं जो देख लीजिए, इसे आवर्त कहा जाता है। हम अभी बताएं कि इसे आवर्त कहते हैं। आवर्तों की संख्या कितना है, सात। आधुनिक आवर्त सारणी है उसमें आवर्तों की संख्या सात है। आवर्त इसे कहते हैं। तो मान लीजिए एक आवर्त का हम उठा लेते हैं, पहले हम एक आवर्त का कोई तत्व को उठा लेते हैं, जैसे आवर्त हम उठाते हैं, मान लीजिए सोडियम, मैग्नीशियम, एल्युमिनियम। अब देखिए सोडियम होता है कितना, ग्यारह, मैग्नीशियम होता है कितना, बारह, एल्युमिनियम होता है कितना, तेरह। अब देखा जाए, कहा कि एक ही आवर्त में स्थित तत्वों के परमाणुओं में क्या समान रहता है, परमाणु संख्या। देखिए तो ये सारे एक ही आवर्त के तत्व हैं, सारे एक ही आवर्त के तत्व हैं, तो इसका सोडियम का परमाणु संख्या ग्यारह है, मैग्नीशियम का परमाणु संख्या बारह है, एल्युमिनियम का परमाणु संख्या तेरह है। तो क्या परमाणु संख्या समान है? नहीं। तो पहला ऑप्शन को हम काट देंगे। कहा परमाणु द्रव्यमान, अब परमाणु द्रव्यमान कहा, अब देखिए परमाणु द्रव्यमान, अब सोडियम का परमाणु द्रव्यमान होता है तेईस, मैग्नीशियम का परमाणु द्रव्यमान होता है चौबीस, एल्युमिनियम का सत्ताईस। क्या परमाणु द्रव्यमान किसी का समान हुआ? नहीं, इसको भी काट देंगे। अब देखिए बाहरी इलेक्ट्रॉनों की संख्या, बाहरी इलेक्ट्रॉनों की संख्या कैसे निकालते हैं? किसी भी तत्व का हम बाहरी इलेक्ट्रॉनों की संख्या कैसे निकालते हैं, जैसे देखा जाए, जैसे हम दो को दो दो ठो ले लेते हैं, सोडियम ले लेते हैं, सोडियम ग्यारह होता है, मैग्नीशियम ले लेते हैं, मैग्नीशियम बारह होता है। अगर इसका हम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखना चाहें तो सिंपल वे में हम लिख सकते हैं दो आठ आठ दो दस एक ग्यारह। अगर इसका लिखना चाहें तो दो आठ और दो। देखिए तो बाहरी इलेक्ट्रॉनों की संख्या, इसमें बाहरी इलेक्ट्रॉनों की संख्या एक है, इसमें बाहरी इलेक्ट्रॉनों की संख्या, मैग्नीशियम में बाहरी इलेक्ट्रॉनों की संख्या दो है, ये क्या हो सकता है? नहीं, ये भी नहीं होगा। अब ऑप्शन नंबर देखिए डी, कोषों की संख्या, ये होगा कोषों की संख्या, क्योंकि अगर को कोई भी तत्व जोन जिस आवर्त में होता है उसमें कोषों की संख्या भी उतना ही होता है। अब देखा जाए सोडियम और मैग्नीशियम, इसमें कोषों की संख्या कितना है, इसे भरने के लिए कितने कक्षाओं की जरूरत पड़ी? एक कक्षा, दो कक्षा और तीन कक्षा। मैग्नीशियम को भी भरने के लिए कितने कक्षाओं की जरूरत पड़ी? एक कक्षा, दो कक्षा और तीन कक्षा, यानी कक्षाओं की संख्या कोषों की संख्या समान है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, कोषों की संख्या। अगर समझ में नहीं आया तो वीडियो को पॉज करिए, फिर से दोबारा देखिए, सब कुछ धीरे धीरे समझ में आता रहेगा। आगे देखिए, कहा एक ही समूह में स्थित तत्वों के परमाणु में क्या समान रहता है? एक ही समूह में पूछा, अब आवर्त नहीं पूछा, आवर्त तो हम इसे कहते हैं, इसे हम बता, ये हम बता दिए हैं। अब समूह पूछा है, अब समूह पूछा है तो समूह हम किसे कहते हैं? इस खड़ी लाइन को, ऊर्ध्वाधर लाइन को, ऊर्ध्वाधर लाइन को समूह कहा जाता है। अब ये देखिए ऊर्ध्वाधर लाइन के समूह कहा जाता है। तब इसमें हमसे पूछा है, इसमें हमसे पूछा है कि एक ही समूह में स्थित तत्वों के परमाणु में क्या समान रहता है? परमाणु संख्या। अब देखिए पहला ऑप्शन है परमाणु संख्या। अब हम पहले चेक कर लेते हैं, पहले हमको चेक करना होगा, हम देख लेते हैं एक ही समूह के सभी कोई तत्वों को लेते हैं तब हमें पता चलेगा। मान लीजिए हम ग्रुप नंबर एक के एक के सभी तत्वों को लेते हैं, ग्रुप नंबर एक के सभी तत्वों को लेते हैं, हेलीना, हेलीना, के। मान लीजिए इतना ही लेते हैं, रब से फरियाद पूरा नहीं हम लेते हैं, चार ठो तत्वों को लेते हैं, इतना से ही देख लेते हैं क्योंकि मेरे पास जगह थोड़ा सा कम है, तो समझने की कोशिश कीजिए। क्या परमाणु संख्या पहला, अब एक ही एक ही तत्व में है, एक ही समूह में, एक ही समूह में स्थित परमाणु की संख्या समान होगा? नहीं होगा, क्योंकि हाइड्रोजन की परमाणु संख्या एक होती है, लिथियम की परमाणु संख्या तीन होता है, सोडियम का परमाणु संख्या ग्यारह होता है, पोटेशियम की परमाणु संख्या उन्नीस होता है। हुआ नहीं हुआ। परमाणु द्रव्यमान भी सेम नहीं होंगे क्योंकि इसका अलग परमाणु द्रव्यमान होगा, लिथियम का अलग परमाणु द्रव्यमान होगा, सोडियम का अलग परमाणु द्रव्यमान होगा, पोटेशियम का अलग परमाणु द्रव्यमान है। संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या, संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या, अब संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या किसे कहते हैं ये देखा जाए। संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या जो बाहरतम कोश में जो भी इलेक्ट्रॉन होता है उसे संयोजी इलेक्ट्रॉन भी कहा जाता है। जैसे एक को अगर हम हाइड्रोजन को लिखना चाहें तो, तो एक ही लिखाएगा। लिथियम को लिखना चाहें तो हम कैसे लिख सकते हैं, लिथियम को हम लिखना चाहें, लिथियम होता है तीन, तो इसको हम लिखना चाहें तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं। संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या इसका आंसर हो जाएगा, लेकिन पहले देखा जाए। अब लिथियम को हम अगर लिखना चाहें तो पहला जो कोश है उसमें हम अधिकतम कितना संख्या को भर सकते हैं, कितने, तो दो भर सकते हैं। अगर लिथियम को हम लिखेंगे तो दो और एक, इसके भी बाहतम कोश में कितना इलेक्ट्रॉन भर रहा है, एक। सोडियम को लिखना चाहें तो दो आठ एक, इसके भी बाहतम कोश में कितना है, एक। पोटेशियम को भी लिखना चाहें तो दो उन्नीस, दो आठ आठ एक लिख सकते हैं कि नहीं, दो आठ आठ दस दो आठ आठ सोलह दो अठारह एक उन्नीस, इसके भी बाहतम कोषों में संख्या कितना है, एक। यानी संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या जो बाहतम कोषों में इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती है उसी को कहा जाता है। तो संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब चलिए चलते हैं आगे। देखिए छः, आवर्त सारणी का अंतिम तत्व कौन सा है। से पूछा कि आवर्त सारणी का अंतिम तत्व कौन सा है। आवर्त सारणी का सबसे अंतिम तत्व होगा ऑग्नेशियम। इसको, इसका सिंबल होता है ओजी, परमाणु संख्या होता है 118 और ये ग्रुप नंबर 18 का तत्व है। ये ग्रुप नंबर 18 का सबसे अंतिम तत्व है ऑग्नेशियम, इसे भी ध्यान में रखिए। अब देखिए आगे क्या लिखा है, जो जिस ग्रुप या समूह का होता है उसके बाह्यतम कोश में उतने ही इलेक्ट्रॉन होते हैं या संयोजी इलेक्ट्रॉन उतना ही होता है। यह हम अभी पहले बता चुके हैं, वही यहाँ चीज़ वही यहाँ पे नोट करके लिखा हुआ है। का देखिए सात नंबर सवाल, सात नंबर सवाल कह रहा है कि आवर्त, आवर्त सारणी में ऐसे तत्व जो कमरे के तापमान पर द्रव अवस्था में पाया जाता है, हमसे ये पूछा कि आवर्त सारणी में ऐसे तत्व जो कमरे के तापमान पर द्रव अवस्था में पाया जाता है कितना है? इसका राइट आंसर हो जाएगा कितना? दो। एगो होता है पारा और एगो होता है ब्रोमीन। एगो पारा होता है, एगो ब्रोमीन होता है। ब्रोमीन अधातु में और पारा धातु में, यही होता है। पूछता है कि कमरे के तापमान पर द्रव अवस्था में पाया जाने वाला अधातु कौन है? तो ब्रोमीन। यही पूछता है कि, कि कमरे के तापमान पर द्रव अवस्था में पाया जाने वाला धातु कौन है? तो पारा। इसको ध्यान रखिए, अगर पूछे कितना कितना है, अगर ऑप्शन में दो तीन चार पाँच करके दे तो ऑप्शन में कितना हो जाएगा? दो, एक पारा एक ब्रोमीन। आगे देखिए आठ नंबर सवाल, अब परमाणु त्रिज्या से हमें क्या पता चलता है? परमाणु त्रिज्या से हमें क्या पता चलता है? इसका आंसर याद रखिए, परमाणु का आकार, परमाणु का आकार। ये देखिए आवर्त सारणी में कुल गैस तत्व कितने हैं? बहुत अच्छा सवाल है। इसमें अधिकतर लाइक अधिकतर लोग इसमें कंफ्यूजन होकर कुछ न कुछ गलत ही मारते रहेंगे। इसमें अधिकतर लोग मारेंगे छः, अधिकतर लोग छः मारेंगे, लेकिन यहाँ से थोड़ी बचना है। देखिए आवर्त सारणी में कुल गैस तत्व कितने हैं? कुल गैस तत्व कितने हैं? तो छः गो तो हमें टोटल आंसर हो जाएगा ग्यारह। छः तो हमारा नोबेल गैस है। अब नोबेल गैस कौन कौन से है हमें देखना होगा। Helium, neon, argon, krypton, krypton, xenon, radon, ये छः तो हमारा नोबेल गैस हो गया। अब इसके बाद में देखिए कि कौन कौन सा है। छः तो हो गया, अब पांच कौन कौन सा रह गया। हाइड्रोजन भी तो है, हाइड्रोजन के साथ में नाइट्रोजन भी तो गैस है, नाइट्रोजन के साथ ऑक्सीजन भी तो गैस है, क्लोरीन भी तो गैस है, फ्लोरीन भी तो गैस है। इन सभी को याद रखिए, सभी को। अब कहा कि आवर्त सारणी में कुल गैस तत्व कितने हैं, तो इसका राइट आंसर होगा ग्यारह। ग्यारह, छः नहीं मारना है, ग्यारह मारना है। छः नोबेल गैस है। अगर नोबेल गैस पूछे कि नोबेल गैस की संख्या कितनी है तब छः मारेंगे। नोबेल गैस की संख्या पूछे कि कितना है तब छः मारेंगे। चलिए आगे, कहा हाइड्रोजन की परमाणु त्रिज्या कितनी होती है? ऐसे तो ये पूछता नहीं है, पर एनसीईआरटी में लिखा हुआ तो है, लिखा हुआ था तो हम इसको उठा लिए हैं। ऐसा हम कभी नहीं देखे कि परमाणु त्रिज्या किसी का पूछा है, पर हाइड्रोजन का एनसीईआरटी में दिया हुआ था तो इसको हमको ले लिए। हो सकता है क्या पता पूछ दे, एग्जामिनर के मन में क्या चलता है, कभी भी कुछ भी पूछ देता है यार। देखिए हाइड्रोजन की परमाणु त्रिज्या कितनी होती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, छत्तीस पी एम। अब पी एम का मतलब प्राइम मिनिस्टर मत समझ लेना, पी एम का मतलब होता है पिकोमीटर, पी एम का मतलब है पिकोमीटर, पी एम का मतलब है पिकोमीटर। अब एक पिकोमीटर बराबर कितना होता है, कमेंट बॉक्स में ज़रा बताओ किसको किसको मालूम है। पिकोमीटर, हाइड्रोजन की परमाणु त्रिज्या कितनी होती है, छत्तीस पिकोमीटर। आगे चलिए, का सामान्यतः आवर्त में बाएँ से दाएँ जाने पर परमाणु का आकार, सामान्यतः आवर्त में बाएँ से दाएँ जाने पर परमाणु का आकार क्या होगा? अब क्या होगा बताइए? घटता है, परमाणु का आकार घटता है। अगर समूह में ऊपर से नीचे आते हैं तब परमाणु का आकार बढ़ता है, और लेफ्ट से अगर राइट जाते हैं तो परमाणु का आकार घटता है। अब घटता है क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रवृत्ति घटती जाती है। अब इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रवृत्ति घटती जाती है, अब ये तो ढेर में को समझ में नहीं आएगा कि इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रवृत्ति घटती कैसे जाती है। अब देखा जाए, जैसे मान लेते हैं सोडियम है, मैग्नीशियम है, एल्युमिनियम है। ये समझने के लिए सबसे सिंपल सा एग्जाम्पल है। देखिए सोडियम ग्यारह होता है, सोडियम ग्यारह होता है तो अब इसको हम लिख सकते हैं ग्यारह को कितना, दो आठ एक। मैग्नीशियम को कितना लिख सकते हैं, दो आठ दो, क्योंकि मैग्नीशियम बारह होता है तो दो आठ दो बारह हो गया। सोडियम ग्यारह होता है तो दो आठ एक। इसके बाह्यतम कोश में कितना इलेक्ट्रॉन है, एक इलेक्ट्रॉन। तो इसके बाह्यतम कोश में एक इलेक्ट्रॉन है तो ये किसी को आप बहुत जल्दी ही दान कर देगा, बहुत जल्द दे देगा, तो इसको बहुत जल्द दान कर देगा, तो इसका परमाणु आकार। अब एल्युमिनियम है, देखिए अब मैग्नीशियम है, मैग्नीशियम है बारह, इसके बाह्यतम कोश में कितना इलेक्ट्रॉन है, दो इलेक्ट्रॉन, तो इसे त्यागने में थोड़ा सा, थोड़ा सा कठिनाई होगा। अब एल्युमिनियम आया तो एल्युमिनियम का कितना होगा, दो आठ तीन, अब इसके बाह्यतम कोश में आ गया है तीन इलेक्ट्रॉन, तो तीन इलेक्ट्रॉन, तो इसे, इसे दान करने में, इसे दान करने में थोड़ी सी और कठिनाई बढ़ेगी। तो इसीलिए कहा गया कि इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रवृत्ति घटती जाती है, यानी कि इलेक्ट्रॉन जो त्यागने की प्रवृत्ति है ये घटता जाता है, इसलिए आवर्त, इसलिए आवर्त में बाएँ से दाएँ जाने पर परमाणु का आकार भी घटता जाता है। आ गई बात समझ में? आगे चलिए, हाँ, आवर्त सारणी में एस ब्लॉक में कुल कितने तत्व हैं? आवर्त सारणी में एस ब्लॉक में कुल कितने तत्व हैं? सबसे पहले तो हमको ब्लॉक समझना होगा कि ब्लॉक कितने हैं। आवर्त सारणी में टोटल चार ब्लॉक हैं। चलिए हम आवर्त सारणी को पहले दिखाते हैं आपको। आवर्त सारणी को पहले दिखाते हैं, इसमें ब्लॉक देखिए। देखिए आवर्त सारणी में एस ब्लॉक में पूछा था कि आवर्त सारणी में एस ब्लॉक में टोटल कितने तत्व हमसे ये पूछा था। देखिए एस ब्लॉक ये है, ये जो ग्रुप नंबर एक और दो दिख रहा है, ग्रुप नंबर एक, मैं पेन का कलर चेंज कर लेता हूँ पहले ताकि आपको दिखे। देखिए ये एक और दो जो ग्रुप नंबर दिख रहा है, एक और दो ये एस ब्लॉक में आता है, ये एस ब्लॉक में आता है। और तीन से ग्रुप नंबर तीन से यहाँ से देखिए ग्रुप नंबर तीन से बारह तक जो आता है ये डी ब्लॉक का तत्व है, डी ब्लॉक का तत्व है। और ये जो ग्रुप नंबर तेरह से लेकर ग्रुप नंबर अट्ठारह तक जो है ये पी ब्लॉक का तत्व है। और यहाँ जो नीचे दिख रहा है लेंथेनाइड सीरीज और एक्टिनाइड सीरीज, ये हमारा एफ ब्लॉक का तत्व है, ये हमारा एफ ब्लॉक का तत्व है। तो आपको अगर क्वेश्चन में पूछ दे कि आवर्त सारणी में ब्लॉकों की संख्या कितनी है तो चार ब्लॉक है। असी में अगर पूछ दे कि अगर by by the way mention कर दिया जाए कि बताइए कि इनमें से आवर्त सारणी में कौन सा ब्लॉक नहीं है, और ऑप्शन में आपको दे दे P block, D block, S S block, F block और एक कोई भी दे दे, मान लो A B A B C D से कुछ भी करके दे दे, तो हमें याद होना चाहिए कि आवर्त सारणी में चार ब्लॉक है और चारों ब्लॉक का नाम याद रखना है, चारों ब्लॉक का नाम याद रखना है, S block, D block, P block और एफ ब्लॉक। तो अब चलिए चलते हैं प्रश्न पर, कौन सा था, कौन सी है, हम्म हम्म ये था, कहा कि आवर्त सारणी में एस ब्लॉक में कुल कितने तत्व हैं, तो हमने बताया कितना, चार, चार को पहले तो ब्लॉक है, अभी चार ब्लॉक में अब एस ब्लॉक में कुल कितने तत्व हैं, एस ब्लॉक में कुल कितने तत्व हैं, तो इसका राइट आंसर, इसका राइट आंसर हो जाएगा कौन, ऑप्शन नंबर सी तेरह, क्योंकि ग्रुप नंबर एक में सात तत्व है और ग्रुप नंबर दो में छः तत्व है, और ग्रुप नंबर एक और ग्रुप नंबर दो को ही हम एस ब्लॉक कहते हैं। ग्रुप नंबर एक और ग्रुप नंबर दो को ही एस ब्लॉक कहा जाता है। इसको ध्यान में रखिएगा, कभी भी छांटने के लिए कुछ भी पूछ सकता है, एग्जामिनर के दिमाग में क्या चलता है किसी को नहीं पता है। चार गो ऑप्शन देगा आपको, तीन को डाल देगा एस ब्लॉक का तत्व को, एक को डाल देगा कोई और उठा के पूछेगा इनमें से कौन एस ब्लॉक का नहीं है।
पूछेगा इनमें से कौन एस ब्लॉक का नहीं है। चार को अगर डाल देगा, मान तीन को डाल देगा कोई दूसरे ग्रुप के तत्वों को, और एक को डाल देगा एस ब्लॉक के तत्वों को, पूछेगा इनमें से कौन एस ब्लॉक का तत्व है। तो याद रखना जरूरी है। सबसे पहले आपको करना क्या है कि एक से लेकर तीस तक, एक से लेकर तीस तक सभी तत्वों को परमाणु संख्या, परमाणु भार और उसका संकेत सब कुछ याद रखिए, तब ज़्यादा समझ में आएगा। अब चलिए एस ब्लॉक में तो तेरह तत्व हो गया। अब चलते हैं बाकी ब्लॉकों को देख लेते हैं, बाकी ब्लॉकों में कितना, बाकी ब्लॉकों में कितना है। तो हमने बताया अभी कि टोटल कितना है, टोटल चार ब्लॉक है। एस ब्लॉक का तो तेरह निकल गया, एस ब्लॉक का तेरह। अब डी ब्लॉक में पूछेगा तो डी ब्लॉक में कितना है जो देख लीजिए। डी ब्लॉक में, डी ब्लॉक में टोटल चालीस तत्व हैं। पी ब्लॉक में, पी ब्लॉक में पूछे तो पी ब्लॉक में पूछे, पी ब्लॉक में तो इसका मान लीजिए सैंतीस, सैंतीस तत्व हैं। और एफ ब्लॉक में पूछे कि एफ ब्लॉक में कितने तत्व हैं तो इसका आंसर हमको दे, इसका आंसर हम देते हैं अट्ठाईस, क्योंकि लेंथेनाइड सीरीज और एक्टिनाइड सीरीज, लेंथेनाइड सीरीज में चौदह और एक्टिनाइड सीरीज में चौदह, ये दोनों का दोनों लेंथेनाइड सीरीज और एक्टिनाइड सीरीज दोनों का दोनों एफ ब्लॉक में आता है। ये दोनों को मिलाकर, दोनों को मिलाकर अट्ठाईस तत्व होते हैं। अगर सिर्फ पूछ दिया जाए कि लेंथेनाइड सीरीज में कितने तत्व हैं तब अट्ठाईस आंसर देना है, एक्टिनाइड सीरीज में कितने तत्व हैं तब अट्ठा तब चौदह तत्व देना है, चौदह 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 सॉरी चौदह चौदह तत्व को देना है। अगर टोटल पूछे कि एफ ब्लॉक में कितने तत्व हैं तब हमको अट्ठाईस तत्व देना है। अब समझ में आ गया। पूछे कि आवर्त सारणी में एस ब्लॉक में कुल कितने तत्व हैं तो तेरह, डी ब्लॉक में पूछे तो चालीस, पी ब्लॉक में पूछे तो सैंतीस, एफ ब्लॉक में पूछे तो अट्ठाईस। आगे चलिए, आगे कहा कौन से ब्लॉक में धातु, अधातु एवं उपधातु सब पाए जाते हैं? कौन से ब्लॉक में धातु, अधातु एवं उपधातु सब पाए जाते हैं? तो इसका राइट आंसर हो, इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी यानी पी ब्लॉक। देखिए पी ब्लॉक, पी ब्लॉक ये है। पी ब्लॉक हमने अभी को बताया कि ग्रुप नंबर तेरह से लेकर ग्रुप नंबर अट्ठारह तक के तत्वों को पी ब्लॉक कहा जाता है। ग्रुप नंबर अट्ठारह से लेके ग्रुप नंबर तेरह से लेके ग्रुप नंबर अट्ठारह तक के तत्वों को हम पी ब्लॉक कहते हैं। देखिए इस पी ब्लॉक में, ये पी ब्लॉक में देखिए जो ग्रुप नंबर तेरह से लेकर ग्रुप नंबर अट्ठारह है, इसमें धातु, अधातु एवं उपधातु तीनों मिलेगा। धातु, अधातु एवं उपधातु तीनों मिलेगा। देखिए यहीं से शुरू होता है बी, दिख रहा है, जहाँ जहाँ हम कलर कर रहे हैं इसको देखिए, जो कलर कर रहे हैं सारे आधात, सारों अर्धधातु यानी उपधातुएं हैं। जो जो हम कलर कर रहे हैं इसको देखिए, इसी में धातु, अधातु और उपधातु तीनों का तीनों आता है, इसको याद रखिए। आगे अगला सवाल है कौन, हम्म तो कौन हो गया कि कौन से ब्लॉक में धातु, अधातु एवं उपधातु सब पाए जाते हैं, तो इसका आंसर कौन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी यानी कि पी ब्लॉक। आगे देखिए, आधुनिक आवर्त सारणी में टेढ़ी मेढ़ी रेखा पर कौन से तत्व आते हैं, अभी बताया। फिर चलिए देखिए, यही है आवर्त सारणी में टेढ़ी मेढ़ी रेखा पर कौन से तत्व आते हैं। ये टेढ़ी मेढ़ी रेखा देख लीजिए, टेढ़ी मेढ़ी रेखा को देखिए, हम जो हम हाईलाइट कर रहे हैं इसको देखिए, ये टेढ़ी मेढ़ी रेखा जिसको हम बिंदु से हम घेर रहे हैं उसको देखिए, ये टेढ़ी मेढ़ी रेखा है। आवर्त सारणी में ये टेढ़ी मेढ़ी रेखा, ये जो भी ये टेढ़ी मेढ़ी रेखा है इस पे अर्ध धातुएँ हैं, अर्ध धातुएँ, अर्ध धातुएँ हैं। ऑप्शन देखिए कौन सा सवाल था, हम्म देखिए अधातुएँ या अर्धधातुएँ उसी को कहा जाता है। अर्धधातुएँ, उपधातु, उपधातु। आधुनिक आवर्त सारणी में टेढ़ी मेढ़ी रेखा पर कौन से तत्व आते हैं, इसका आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी यानी कि उपधातु। उपधातु बोल दे या अर्धधातु बोल दे, दोनों में से कोई भी हो सकता है। चलिए अगला देखिए पंद्रह नंबर सवाल को। पंद्रह नंबर सवाल कहा कि आधुनिक आवर्त सारणी में कितने उपधातु हैं, ऐसे इसका आंसर होगा सात। लेकिन हमने देखा है कुछ कुछ एनसीईआरटी में और कुछ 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 देख कुछ कुछ किताबों में देखे हैं कि छः भी दिया है, लेकिन एनसीईआरटी में सात दिया है, तो एनसीईआरटी का ही आंसर को लेकर चलिए। अगर ऑप्शन में सात नहीं रहेगा तो छः को टिक करिएगा, अगर ऑप्शन में सात रहेगा तो सात को टिक करना है। आगे चलें, आगे है कि किनके आवर्त सारणी में कुछ तत्वों का स्थान छोड़ा गया था, किनके आवर्त सारणी में कुछ तत्वों का स्थान छोड़ा गया था, तो मेंडलीफ साहब के आवर्त सारणी में, मेंडलीफ साहब के आवर्त सारणी में कुछ तत्वों का स्थान छोड़ा गया था। देखिए देखिए इनके ही इनके ही आवर्त सारणी में कुछ तत्वों का स्थान छोड़ा गया था। जो पहले इका जब पहले इका एल्युमिनियम जहाँ पे था वहाँ पे अब आके गैलियम बसा हुआ है। जो वहाँ जहाँ पहले इका सिलिकॉन था वहाँ पे आके जर्मेनियम बसा है। जहाँ पहले इका बोरॉन था वहाँ पे आके एस्केडियम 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 बसा बसा हुआ है। ये बहुत बार पूछता है एग्जाम में, ये बहुत बार पूछता है, इसका हाँ याद रखिएगा। इसके लिए हम एक ट्रिक्स बनाए हुए हैं, अपना बिहारी भाषा में अपना ट्रिक बनाए हैं कि एक गे बोस सज गए, ए से हो गया एल्युमिनियम, गे से हो गया गैलियम, बो से हो गया बोरॉन, स से हो गया स्कैंडियम, स से हो गया सिलिकम और ज से हो गया जर्मेनियम। इसको याद रखिए, बहुत बार पूछता है, बहुत बार पूछता है और एक नंबर कहीं ना कहीं आपको दिला ही देगा, तो इस चीज़ को भी याद रखिए, बहुत बार पूछता है। चलिए आगे, आगे कहा कि आवर्त सारणी का जनक किसे कहा जाता है? तो आवर्त सारणी का जनक पूछा है, आधुनिक आवर्त सारणी नहीं पूछा है, आवर्त सारणी का जनक पूछा है। तो चुपचाप आंसर को टिक कर दीजिए मेंडलीफ साहब। हम मेंडलीफ साहब का आवर्त सारणी था जो परमाणु द्रव्यमान के आधार पे था, परमाणु द्रव्यमान के आधार पर। आगे देखिए, कहा आधुनिक आवर्त सारणी में कुल धातु, उपधातु और अधातु की संख्या कितनी है? कहा कि आधुनिक आवर्त सारणी में कुल धातु, उपधातु और अधातु की संख्या कितनी है? तो हम हमारा ये आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इक्यानवे, सात और बीस, यानी धातु, धातु इक्यानवे, उपधातु, उपधातु सात और अधातु, अधातु कितना हो गया बीस। इसको भी याद रखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर है, इसको छोड़कर भागिए नहीं। भले ही मेरी आवाज़ थोड़ी लड़खड़ा रही हो बोलने में, क्योंकि मैं पहली पहली बार वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो थोड़ा हिचकिचाहट सा बना हुआ है। धातु की संख्या इक्यानवे, उपधातु की संख्या सात और अधातु की संख्या बीस। आगे चलिए, हाँ, आधुनिक आवर्त सारणी को कुल कितने ब्लॉकों में बांटा गया है? आधुनिक आवर्त सारणी को कुल कितने ब्लॉकों में बांटा गया? अभी हमने बताया था चार ब्लॉकों में। कौन कौन है? S block, D block, P block और एफ ब्लॉक। यही चार ब्लॉक में बांटा गया है। मैंने बताया एस ब्लॉक में कुल तेरह तत्व, डी ब्लॉक में कुल चालीस तत्व, पी ब्लॉक में कुल, पी ब्लॉक में कितना है? पी ब्लॉक में टोटल सैंतीस तत्व और एफ ब्लॉक में टोटल अट्ठाईस तत्व। यही हमने बताया था। चलिए आगे देखिए, आगे कहा कि आज तक हमें 118 तत्व ज्ञात हैं जिसमें प्राकृतिक रूप से पाए जाते हैं। देखिए भाई, इसमें थोड़ी सी कन्फ्यूजन है। इसमें कन्फ्यूजन क्या है कि हमें नया वाला जो एनसीईआरटी का किताब दिया है, नया वाला जो एनसीईआरटी का किताब है उसमें चौरानवे तत्व दिए हुए हैं और जो पुराना वाला एनसीईआरटी किताब दिया हुआ है उसमें अंठानवे तत्व दिए हुए हैं।
अब दोनों ऑप्शन में अगर आ गया तो मारना थोड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी। अगर नहीं, अगर दोनों ऑप्शन में से अगर कोई एक है, चौरानवे है या अंठानवे है, तब तो हम टिक कर सकते हैं। अगर दोनों आ गया तो मुझे भी नहीं पता कि इसका आंसर टिक करना क्या है, क्योंकि एग्जामिनर कौन से किताब से उठा कर दिया है, उसका आंसर कौन सा दिया है, ये मुझे भी नहीं पता। तो नया वाला एन सी ई आर टी का, नया वाला एन सी ई आर टी के अनुसार चौरानवे तत्व है और पुराना वाला एन सी ई आर टी के अनुसार अंठानवे तत्व है। तो ये दोनों को ध्यान में रखिए और अगर सवाल ऐसा पूछे तो आपको ऑप्शन में देखना होगा कि दोनों में से कौन है, चौरानवे दिया है या अंठानवे दिया है। तो अगर दोनों में से ऐसा हो सकता है तो दोनों में से एक ही देगा, कोई दोनों तो दे नहीं सकता। तो अगर चौरानवे दिया है तो चौरानवे टिक करिएगा, अंठानवे दिया होगा तो अंठानवे टिक, टिक करिएगा। चलिए आगे देखिए, कहा सबसे पहले तत्वों को धातु और अधातु में वर्गीकृत करने का प्रयास किसने किया था? सबसे पहले धातु को और अधातु को वर्गीकृत करने का प्रयास किसने किया था? कहने का मतलब कि धातु कौन है, अधातु कौन है, इनके बारे में अध्ययन करने का प्रयास सबसे पहले किसने किया था? बताइए कि इनके दिमाग में क्या चल रहा है, कौन बताएगा यार? डोबेराइनर, मोस्ले, मेंडलीफ, लेवोजियर। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी लेवोजियर। लेवोजियर याद रखिए, लेवोजियर। सबसे पहले तत्वों को धातु और अधातु में वर्गीकृत करने का प्रयास किसने किया था? इसका आंसर होगा लेवोजियर। चलिए आगे, आगे कहा कि डोबेराइनर के त्रिक के अनुसार तत्व नहीं है, यानी कि डोबेराइनर ने त्रिक नियम दिए थे। सबसे पहला तो सवाल ये पूछता है कि ट्राइड नियम यानी कि त्रिक नियम कौन दिया था, तो इसका आंसर होगा डोबेराइनर। सबसे पहले पूछेगा कि त्रिक नियम, त्रिक नियम कौन दिया, त्रिक नियम कौन दिया, तो हम इसका पहले, सबसे पहले तो इसका आंसर डोबेराइनर होगा। आगे, आगे की बात कर ले, अगर आगे देखा जाए तो हमसे सवाल में पूछा है कि डोबेराइनर के त्रिक तत्व कौन नहीं है। डोबेराइनर का, डोबेराइनर साहब का सिद्धांत क्या था? डोबेराइनर साहब का कहना था कि पहला तत्व का परमाणु द्रव्यमान दूसरे तत्व के परमाणु द्रव्यमान का औसत बीच वाला तत्व के परमाणु द्रव्यमान होता है। कहने का मतलब पहला नंबर ऑप्शन को देखिए, इनका कहने का मतलब था कि पहला तत्व का परमाणु द्रव्यमान, पहला तत्व लिथियम दिया है, पहला तत्व है लिथियम, लिथियम होता है तीन, तो इसका परमाणु द्रव्यमान हो गया कितना, सात, परमाणु ये कितना हो गया द्रव्यमान, परमाणु द्रव्यमान लिथियम का कितना हो गया सात। दूसरा है सोडियम, सोडियम कितना होता है, सोडियम कितना होता है, सोडियम, सोडियम ग्यारह, तो इसका परमाणु द्रव्यमान हो गया कितना तेईस। पोटेशियम, पोटेशियम कितना होता है उन्नीस, इसका परमाणु द्रव्यमान कितना हो गया उनचालीस। अब एक बात गौर करिए, अब एक बात गौर करिए, डोबर्नियर का साहब का कहना था कि पहला तत्व का द्रव्यमान और ती-, दूस-, तीसरे तत्व का द्रव्यमान बीच वाले का औसत तत्व का द्रव्यमान होना चाहिए। यानी कहने का मतलब कि अगर हम उनचालीस और सात को जोड़ दें और औसत इसका निकाल दें तो हमारा तेईस होना चाहिए। तो उनचालीस और सात को जोड़िएगा, उनचालीस एक चालीस यानी छियालीस बटा दो यानी कितना, तेईस, तेईस यानी ये सर्टिफाइड है। तो इस प्रकार से ही इन्होंने इनका तीन गो ट्राइड नियम था जो कि काफ़ी बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इसको याद रखिए। पहला है लिथियम, सोडियम और पोटेशियम, और दूसरा है कैल्शियम, स्ट्रांशियम और बेरियम, और तीसरा है क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन। पर ये चौथा वाला ऑप्शन नहीं है, ये चौथा वाला ऑप्शन नहीं है। सोडियम, बेरिलियम और पोटेशियम ये नहीं है। तो तीन गो नियम है, तीन गो ट्राइड है, इनके नियम को याद रखिए, ये काफ़ी बार पूछा जाता है और हमने बताया कि ये कैसे होता है। चलिए आगे, आगे कहा कि न्यूलैंड के आवर्त वर्गीकरण में दसवां तत्व किसके जैसा दिखता था। अब न्यूलैंड साहब के बारे में आइए। न्यूलैंड, सबसे पहले एक बात को ध्यान में रखिए कि न्यूलैंड साहब ने अष्टक नियम दिया था। न्यूलैंड साहब ने अष्टक नियम दिया था। अष्टक नियम, अष्टक नियम अगर पूछे कि न्यूलैंड साहब अष्टक नियम, अष्टक नियम न्यूलैंड साहब ने दिया था। एक चीज़ और ध्यान में रखा जाए, एक चीज़ और ध्यान में रखा जाए कि न्यूलैंड साहब का जो आवर्त सारणी था, न्यूलैंड साहब का जो आवर्त सारणी था, इनके आवर्त सारणी में सात समूह थे। इनके आवर्त सारणी में टोटल कितना समूह था? सात समूह। समूह किसे कहते हैं? इसको, ऊर्ध्वाधर लाइन को, बार बार मैं बता रहा हूँ, ऊर्ध्वाधर लाइन को कहा जाता है। आवर्त इसे कहते हैं क्षैतिज लाइन को, आवर्त क्षैतिज लाइन को कहा जाता है समूह। अब एक चीज़ यह ध्यान में रखिए, कहा कि ये भी क्वेश्चन बहुत बार पूछे जाते हैं, ये भी क्वेश्चन बहुत बार पूछे जाते हैं, आज के बाद नहीं भुलाइएगा, ध्यान में रखिए। कहा कि अष्टक नियम कौन दिया? तो न्यूलैंड साहब ने दिया। और न्यूलैंड के आवर्त सारणी में टोटल समूहों की संख्या कितनी थी? तो सात था। अब देखिए, अब कहा कि न्यूलैंड के आवर्त वर्गीकरण में दसवां तत्व किसके जैसा दिखता था। अब देखिए हम बताते हैं, थोड़ा सा इसको मिटा लें, मेरे पास जगह थोड़ा कम है, थोड़ा सा है, एक मिनट इंतज़ार कीजिए बस थोड़ा। चलिए देखिए, पहले तो हम सात आवर्त थे, सात बना लेते हैं, दो तीन चार पाँच छः सात। चलिए अब देखिए बना लिए। अब देखिए ये छः, एक बस इतना से ही काम चल जाएगा हमारा। देखिए देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात, और ये फिर रिपीट करने लगता है यहाँ से आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, इनका इस तरीके का से रिपीट करता था। तो न्यूलैंड के आवर्त सारणी में कहा कि न्यूलैंड के आवर्त वर्गीकरण में दसवां तत्व किसके जैसा दिखता था। अब दसवां तत्व को देखिए, दसवां तत्व कौन है? दसवां तत्व आपको कौन दिख रहा है? ये, ये किसके जैसा दिखेगा? तीसरे तत्व के जैसा। दसवां तत्व किसके जैसा दिख रहा है? तीसरे तत्व का। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी तीसरे तत्व जैसा। अब भुलाइएगा, अब भुलाइएगा तो आप समझिए, मेरा काम था बताना, हम बता दिए। आगे देखिए क्या कि तत्वों का गुणधर्म उनके आवर्त द्रव्यमान के फलन होते हैं, यह किनका सिद्धांत था? तत्वों का गुणधर्म उनके परमाणु द्रव्यमान। परमाणु द्रव्यमान के बारे में जब भी पूछे परमाणु द्रव्यमान बढ़ते क्रम में, तो चुपचाप मार चुपचाप मारिए मेंडली साहब को, ऑप्शन नंबर ए मेंडली। अगला, किनके आवर्त सारणी में कुछ तत्वों का स्थान छोड़ा गया था? ये क्वेश्चन रिपीट है, मेंडलीफ साहब। आगे, आधुनिक आवर्त सारणी का जनक किसे कहा जाता है? आधुनिक आवर्त सारणी का जनक किसे कहा जाता है? मोजले साहब को। आधुनिक आवर्त सारणी। अब आधुनिक आवर्त सारणी, आधुनिक आवर्त सारणी जो बना हुआ परमाणु संख्या के बढ़ते क्रम के आधार पर बना है। इनके आवर्त सारणी परमाणु संख्या के बढ़ते क्रम पर बना है। इनके आवर्त सारणी में टोटल सात आवर्त हैं, टोटल सात आवर्त हैं, अट्ठारह समूह है, और यही, यही Periodic Table को अभी तक पढ़ा जा रहा है, अट्ठारह समूह। तो वीडियो कैसा लगा अंत में हमको बताइएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और अपनी अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।